देखिए सब्सक्राइब का लाल बटन, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। आज जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे, पहले आप वीडियो स्किप मत करिए, आप जंप मत करिए, पहले पूरा वीडियो समझिए, सुनिए, जानिए। और अगर आप में पेशेंस है तो पाँच साल तक अगर आप इस स्टॉक में पोजीशन बनाए रखते हैं, आगे बताते हैं क्यों और कैसे बनाए रखना चाहिए। तो वीआईपी इंडस्ट्रीज़ एक जानी मानी भारत की कंपनी, और सबसे अच्छी बात जो है इस कंपनी की ये है कि इसका जो बिज़नेस है वो बिज़नेस टू कस्टमर है। इसके अपने शोरूम्स हैं और सारे जितने भी सुपर मार्केट्स हैं या शॉप्स हैं, सब जगह अपने प्रोडक्ट्स रखती है वीआईपी के। डिफरेंट डिफरेंट अच्छा ब्रांड है, हर आदमी लेना चाहता है, चाहे वो गरीब से गरीब हो, चाहे मध्यम वर्गीय हो, चाहे अमीर आदमी हो। और सबसे ख़ासियत इसकी है कि देखिए, सीज़न के अलावा भी इसकी डिमांड बनी रहती है। लोग ट्रैवल तो करते ही हैं, लोग आते जाते तो हैं ही, तो चाहे पर्स हो, बैग हो, ट्रैवल बैग हो, अटैचीज़ हो, तो बहुत सालों से ये कंपनी चली आ रही है वीआईपी, और इसके प्रोडक्ट आप समझ ही गए होंगे, तो मुझे बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि एक बार ले लिया तो चीज़ ख़राब ही नहीं होती है। एक दो साल बाद, तीन साल बाद, चार साल बाद इंसान चाहता है कि हम एक अपग्रेड ले लें, अपग्रेड वर्जन ले लें, शादी वादी में जाना है तो नया बैग ले लें, ज़रूरत पड़ती रहती है। तो प्रोडक्ट्स इसके बिकते रहेंगे हमेशा। और पहले मैं इसके रिटर्न भी दिखाऊंगा, आप वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा। दस सालों में जिसने पैसा लगाया होगा उसको कितनी अमाउंट हो गई होगी मैं बताता हूँ। तो एक झलक आपने प्रोडक्ट देख लिए, बड़े बड़े ब्रांड में टीवी भी एड्स आते हैं, चाहे सफारी हो, चाहे एरिस्टोक्रेट हो, ये सब इसके ब्रांड हैं। मंजिल की ओर अल्फ़ा। शादी वादी का सीज़न भी चल रहा है और छुट्टियों का सीज़न भी चल रहा है, लोग बैग्स खरीद रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, चाहे फॉरेन घूम रहे हो, चाहे इंडिया के किसी प्लेसेस पे घूम रहे हो। तो कहने का तात्पर्य ओवरऑल ये है कि इसके प्रोडक्ट ज़बरदस्त बिकते हैं। क्यू फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो चलिए मैं एक झलक उसकी भी दिखा देता हूँ, क्योंकि वो भी जानना ज़रूरी है। जो लोग एग्जिस्टिंग है, जिन्होंने इस कंपनी में शेयर लेके रखे हुए, उनको क्या करना चाहिए, और जो नए बायर्स हैं, जो ख़रीदना चाहते हैं, जो एंटर करना चाहते हैं, उनको क्या करना चाहिए। तो आइए पहले एक छोटी सी न्यूज़ है, VIP industries Q four profit falls, मतलब जो क्वार्टर फोर मार्च उन्नीस के जो रिजल्ट्स आए हैं उसमें अट्ठाईस परसेंट की गिरावट है, पच्चीस करोड़ आए हैं। और operating performance, okay, VIP industries consolidated March 2019 net sales at 434 crore की है, जो कि 19 percent year on year net sales में ग्रोथ है।
आइए देख लेते हैं चार्ट भी। देखिए यहाँ पे जो मार्च 19 में नेट सेल्स 435 करोड़, वहीं दिसंबर में 430 परसेंट की थी और वहीं मार्च 18 में तीन सौ तिरसठ करोड़ की थी। तो ज़बरदस्त ग्रोथ है नेट सेल्स में। ओपीएम में आ जाते हैं, देखिए नाइन नाइन परसेंट। एनीवेज हम नेट प्रॉफिट में डायरेक्टली जंप करते हैं। नेट प्रॉफिट आया इनका मार्च 19 में 25 करोड़ के आसपास और दिसंबर 18 क्वार्टर में था 24 करोड़ के, तो ऑफकोर्स जंप है। और वहीं मार्च 18 में 35 करोड़ की थी, तो ईयर ऑन ईयर भी यहाँ पे डाउन साइड है। जहाँ 35 करोड़ की थी मार्च 18 में, वहीं मार्च 19 में 25 करोड़ के रह गई, तो थोड़ा सा प्रॉफिट इनके नेट प्रॉफिट में डाउन साइड है। तो इस वजह से और लगातार पिछले तीन दिन से इस अपना सेंसेक्स भी गिरावट पे ही है, आप देख रहे होंगे अगर आप रेगुलर मार्केट में हैं। बीएसई में आज जो इसका भाव चल रहा है 420, वाह क्या नंबर है 420, अजीब सा लग रहा है ना। मार्च वो सॉरी मई आठ दो हज़ार उन्नीस, बारह बज चुके हैं, चार सौ बीस रुपये तीस पैसे के भाव पे ट्रेड कर रहा है, दस रुपये की गिरावट है। ऑफकोर्स गिरावट के कई रीजंस भी हैं। एक तो लगातार तीन दिनों से निफ्टी सेंसेक्स पे भारी गिरावट है लगातार, कभी 400 कभी 300, आज भी 300 के आसपास प्रेजेंट वर्तमान समय में गिरावट है। और जो इसका 52 वीक लो था इसने तीन सौ पैंसठ रुपये बनाया था, छः सौ सैंतालीस रुपये इसका एक वर्ष का हाई है। और मार्केट कैप इसका पाँच हज़ार नौ सौ इक्कीस करोड़ का ईपीएस है दस रुपये अट्ठाईस पैसे, और पी देखिए फोर्टी की है, और बुक वैल्यू है thirty four point six one की, प्राइस टू बुक है ट्वेल्व पॉइंट वन वन की, फेस वैल्यू दो की रह गई है, और डिलीवरेबल है forty six point two four percent delivery काफ़ी अच्छी खासी है। और रिजल्ट्स हमने दिखाई दिए हैं, और कर्जा इनमें ज़ीरो है, तो ये एक अच्छी बात है कि कर्जा मुक्त कंपनी है। और यहाँ पे मैं रिटर्न में आ गया हूँ, तो 10 सालों में अगर मान लीजिए आपने एक लाख रुपए निवेश किया होता तो चार हज़ार पाँच सौ उन्यासी परसेंट के यहाँ पे रिटर्न है, करीब अस्सी परसेंट, चार हज़ार पाँच सौ अस्सी परसेंट के। तो आपका एक लाख रुपए हो गया होता छियालीस लाख अस्सी हज़ार के आसपास। करेक्ट कैलकुलेशन करने पे आपको पता चल जाएगा। तो जिन्होंने 10 सालों में होल्ड किया, इतने पिछले एक साल से देखिए यहाँ पे गिरावट ही गिरावट है, वन ईयर लगातार रेट पे निशान है, और दो सालों में इसको 111 परसेंट का वो भी बेहतरीन रिटर्न है। तीन सालों में करीब तीन पौने तीन सौ के आसपास ज़्यादा ही है, तीन सौ परसेंट के आसपास रिटर्न है, ये भी ज़बरदस्त है। चार सालों में देखिए साढ़े तीन सौ परसेंट के आसपास रिटर्न्स हैं, पाँच सालों में साढ़े तीन सौ से ज़्यादा के परसेंट के आसपास रिटर्न है। तो पिछले एक साल से लगातार गिरावट, उसके बावजूद भी देखिए जिन्होंने लंबे समय से इसमें होल्ड किया हुआ तो उसका, उसको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है। और ये ऐसा प्रोडक्ट है कि ये हमेशा नेट सेल्स होती रहेगी, नेट प्रॉफिट आता रहेगा। एक दो क्वार्टर के कभी-कभी रिजल्ट्स ख़राब आ जाते हैं किसी कारणवश, तो उसमें से घबराना नहीं चाहिए, लंबे निवेशकों के लिए मैं कह रहा हूँ। और या जो इंट्राडे या शॉर्ट टर्म के लिए उनको मैं अपने चैनल पे मशवरा नहीं देता, क्योंकि मेरे चैनल का नाम ही है लॉन्ग टर्म निवेशक, तो long term, long term shares. तो इस वजह से जो भी अवधि हम बताते हैं, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताता हूँ कि इसमें ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए। फिर भी आपका फाइनल डिसीजन होता है, हमारा तो काम है सिर्फ इन्फॉर्मेशन देना। आप फाइनेंशियल अपने एडवाइज़र से ज़रूर मशवरा कर लिया कीजिए। तो अब आगे बढ़ते हैं। गुड क्वालिटी कंपनी है, इसमें कोई दो राय नहीं। और अभी देखिए आ चुका है आपका ये, यहाँ पे अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। कुछ दिन पहले ये एक्सपेंसिव पे था, फेयर पे आया, अभी अट्रैक्टिव पे है। तो जो नए निवेशक हैं उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी कि थोड़ी-थोड़ी बाइंग करते रहे। अच्छा, मैं हर वीडियो में अगर आपने देखा होगा जब से मैंने शुरू से वीडियो बना रहा हूँ तो उसमें एक चीज़ में बहुत जोर देता हूँ कि कभी भी अपना आप पूरा पैसा इकट्ठा लमसम में पूरा ना लगा दें किसी भी स्टॉक में या किसी या पूरे अपने पोर्टफोलियो में सारा खर्च कर दिया। क्या होता है इस समय, खासकर जबकि इलेक्शंस वगैरह हैं और पिछले एक डेढ़ साल से मार्केट में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव है, तो ऐसी दिग्गज कंपनियां आपको सस्ते वैल्यूएशन पे मिल जाती हैं। अभी ये नहीं पता कि कहाँ तक गिरावट होगी और कितनी ज़बरदस्त गिरावट होगी, तो ऐसे मौके के लिए तैयार रहें हमेशा आप और पैसे बना के रख, बचा के रखें ताकि आपको ख़रीदने का मौका मिल जाए। फिर भी पूरा पैसा मत लगाइएगा, तो थोड़े-थोड़े स्टॉक्स लेते रहे अगर नए निवेशक हैं। जो लोग पहले से बने हुए वो भी पेशेंस रखें, उनको बेचने की ज़रूरत नहीं है घाटे में, वो बने रहें, उनको ज़रूर बाउंस बैक करेगा, ज़बरदस्त बाउंस बैक करेगा। एक दो क्वार्टर में घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर नहीं बनी बात तो। और फाइनेंशियल ट्रेंड एनीवेज अभी नेगेटिव है, चूँकि अब क्वार्टर के रिजल्ट ही थोड़े से नेट प्रॉफिट में डाउन साइड दिखे हैं। आर ओ सी देखिए 49.58% का, आर ओ ई भी कितना अट्रैक्ट, अट्रैक्टिव है 28.38% का। शेयर होल्डिंग में भी चल देते हैं हम लोग। देखिए प्रमोटर्स के पास ज़बरदस्त होल्डिंग है, एज इट इज़ है जो दिसंबर 18 में थी, जो मार्च 19 में रह गई 53.46 की है, कोई भी शेयर इनका गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की 7.03% के लोगों ने पैसे लगा रखे हैं और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं इसमें 83, 8.7% की होल्डिंग है। लेकिन एक ख़ास बात जो share market में अपने दिग्गज हैं, जिन्होंने, जिन्हें भारत का वॉरेन बफेट कहा जाता है, ऐसा <laughs> मैं भी कह रहा हूँ, लोग, लोगों सुनता हूँ, राकेश झुनझुनवाला जी, उनकी भी ज़बरदस्त होल्डिंग है 3.69% की। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स भी, खुदरा ग्राहक भी काफ़ी बनाए हुए हैं होल्डिंग, तो 21.79% की।
और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, साल में दो बार डिविडेंड पे करता है। अभी लास्ट टाइम इसने दो रुपये पर शेयर के हिसाब से जुलाई अठारह में डिविडेंड पे किया था और अपनी इंडस्ट्री में फिफ्थ नंबर पे है, कंज्यूमर ड्यूरेबल कंपनी है। तो दोस्तों बस यही कहना चाह रहा था कि आप पेशेंस बनाए रखें, अच्छी कंपनी है, आपको अच्छा रिटर्न दे के जाएगी और लंबे समय के निवेशक इसमें बने रहें। Thanks for watching this video, जल्दी मिलते हैं।